Hello friends, weekly current affairs में आज हम देखेंगे 19 फरवरी 2024 से लेकर 25 फरवरी 2024 के बीच की कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं और खबरें। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला समक्का सरक्का जथारा कहाँ आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों, यह मेला आयोजित किया जाता है तेलंगाना भारत में और यह एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला है जो कि तेलंगाना के मुलुगु जिले में आयोजित किया जाता है। और यह चार दिवसीय मेला होता है जिसकी शुरुआत मेदाराम जथारा उत्सव कन्नेपल्ली गांव से सरक्का की मूर्ति के पारंपरिक आगमन के साथ शुरू होता है। समक्का सरक्का जथारा, जिसे मेदाराम जथारा के नाम से भी जाना जाता है, देवी देवताओं के सम्मान में भारत के तेलंगाना राज्य में मनाया जाने वाला एक त्यौहार होता है और यह एक अपना ऐतिहासिक महत्व रखता है क्योंकि यह अन्यायी शासकों के खिलाफ एक माँ और बेटी की जोड़ी समक्का और सरलम्मा के संघर्ष की याद दिलाता है। तो इनके संघर्ष की याद में भी यह जनजातीय मेला हम मनाते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस कांग्रेसी नेता को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur मिला है? तो दोस्तों, यह अवार्ड मिला है शशि थरूर को और यह अवार्ड फ्रांस सरकार ने अगस्त 2022 में शशि थरूर को देने की घोषणा की थी, लेकिन उन्हें यह पुरस्कार अभी हाल ही में 20 फरवरी 2024 को दिया गया है और यह दिया गया है नई दिल्ली में फ्रांस के दूतावास में। Chevalier de la Legion d'Honneur, इसको Knight of the Legion of Honour के नाम से भी जाना जाता है या शॉर्ट में the legion of honour के नाम से भी जाना जाता है। इसकी शुरुआत नेपोलियन बोनापार्ट ने 1802 में की थी और यहाँ पे आप शशि थरूर को देख सकते हैं जिनको यह अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, यह मनाया जाता है 21 फरवरी को और इसका जो आयोजन है भाषाई और सांस्कृतिक विविधता के बारे में जागरूकता फैलाने और बहुभाषावाद को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है। और 2024 में मनाया जाने वाला यह 25वां संस्करण है और 2024 की जो थीम है वह है बहुभाषी शिक्षा सीखने और अंतर पीढ़ीगत शिक्षा का एक स्तंभ। Multilingual education is a pillar of intergenerational learning. अगला क्वेश्चन है, सैन्य अभ्यास मिलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों, यह सैन्य अभ्यास आयोजित किया जा रहा है विशाखापट्टनम में और इसका जो आयोजन है 19 से 27 फरवरी 2024 के बीच में किया जाएगा। और इस 9 दिवसीय अभ्यास में 51 देशों की नौ सेनाएं शामिल होंगी। इसलिए इस युद्ध अभ्यास का नाम मल्टीलैटरल नेवल एक्सरसाइज मिलन 2024 रखा गया है, जिसकी थीम है ट्रिपल सी, सौहार्द, सामंजस्य और सहयोग। यह हर दो साल में होने वाला एक सैन्य युद्ध अभ्यास है और इसकी जो शुरुआत है उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी और तब इसमें केवल चार देशों ने पार्टिसिपेट किया था। और भारतीय नौसेना की तरफ से इसके दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत और आईएनएस विक्रमादित्य पहली बार एक साथ इस युद्धाभ्यास में शामिल हो रहे हैं और आईएनएस चेन्नई भी इस प्रैक्टिस में शामिल होगा, जिसने हाल ही में अभी लाल सागर में रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों, अभी हाल ही में ज्ञानपीठ पुरस्कारों की घोषणा हुई है। इसमें गुलजार और राम भद्राचार्य को वर्ष 2023 का ज्ञानपीठ पुरस्कार संयुक्त रूप से दिया जा रहा है। और 2023 में दिया जाने वाला यह पुरस्कार अट्ठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार है। और यदि हम गुलजार सर की बात करें तो इनका जो पूरा नाम है वह है संपूर्ण सिंह कालरा, जो कि हिंदी सिनेमा की एक प्रसिद्ध हस्ती और एक उच्च सम्मानित उर्दू कवि हैं। और यदि हम राम भद्राचार्य की बात करें, यह एक प्रसिद्ध हिंदू आध्यात्मिक नेता, शिक्षक और लेखक हैं और यह चित्रकूट में तुलसी पीठ के संस्थापक और प्रमुख हैं। और इन्होंने चार महाकाव्यों सहित 240 से अधिक किताबें और ग्रंथ लिखे हैं। ये यहाँ पे आप इनको देख सकते हैं, ये है गुलजार सर और ये हैं राम भद्राचार्य। थोड़ा बहुत हम ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में जान लेते हैं। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है और यह भारत का सबसे पुराना और सबसे प्रतिष्ठित साहित्यिक पुरस्कार है, जिसे 1961 में स्थापित किया गया था। और यह केवल उन भारतीय लेखकों को दिया जाता है जो भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भारतीय भाषाओं और अंग्रेजी भाषा में लिखते हैं। और यह जो पुरस्कार है मरणोपरांत नहीं दिया जाता है। इस पुरस्कार में 21 लाख रुपए की पुरस्कार राशि, बाघ देवी की एक मूर्ति और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है, जिसको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक ये मूर्ति और यह एक प्रशस्ति पत्र इसके साथ दिया जाता है।
और यदि हम 2022 की बात करें तो 2022 का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वह गोवा के लेखक दामोदर मोजो को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो नृत्य महोत्सव 2024 इस महोत्सव का कौन सा संस्करण है? तो दोस्तों 2024 में होने वाला खजुराहो नृत्य महोत्सव इसका 50वां संस्करण है, जो कि दिनांक 20 फरवरी 2024 से 26 फरवरी 2024 तक आयोजित किया गया और इन दिनों में मंच पर विभिन्न नृत्य शैलियों, विशेष रूप से शास्त्रीय का प्रदर्शन किया जाएगा, प्रदर्शन किया गया और राज्य के पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से नृत्य महोत्सव के पहले दिन कथक कुंभ में 1500 से अधिक कथक कलाकार शामिल होंगे और इसके लिए इसको Guinness book of world records में भी शामिल किया गया है। यदि हम खजुराहो नृत्य महोत्सव की बात करें तो इसकी जो शुरुआत है 1975 में हुई थी और तब से लगातार इसको मध्य प्रदेश सरकार के संस्कृति विभाग के अंतर्गत उस्ताद अलाउद्दीन खान संगीत एवं कला अकादमी द्वारा आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आचार्य विद्यासागर महाराज किस धर्म के गुरु थे? तो दोस्तों अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है। यह जैन धर्म के गुरु थे। आचार्य विद्यासागर महाराज एक जैन गुरु, संत शिरोमणि और दिगंबर जैन मुनि थे। इनका जो जन्म है वह शरद पूर्णिमा को 10 अक्टूबर 1946 को कर्नाटक के बेलग्राम जिले के सुप्रसिद्ध सदलगा गांव में हुआ था। इनके जन्म का नाम विद्याधर था और 18 फरवरी 2024 को छत्तीसगढ़ के डोंगरगढ़ में आचार्य विद्यासागर महाराज जी ने अंतिम सांस ली और डोंगरगढ़ स्थित चंद्रगिरी पर्वत पर पंचतत्व में विलीन हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वयं योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? तो दोस्तों यह योजना शुरू की गई है उड़ीसा सरकार के द्वारा और इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वह है ब्याज मुक्त ऋण की पेशकश करके युवा उद्यमिता को बढ़ावा देना। और इस योजना के तहत राज्य सरकार उड़ीसा के ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में 18 से 35 वर्ष की आयु के बेरोजगार युवाओं को 1 लाख रुपए तक का ब्याज मुक्त बैंक ऋण प्रदान करेगी। और राज्य सरकार ने दो वर्षों में कम से कम 1 लाख ग्रामीण युवाओं को इस योजना के तहत कवर करने की योजना बनाई है और इस उद्देश्य के लिए सरकार 448 करोड़ रुपए खर्च करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विकास आयोग के बासठवें संस्करण की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो दोस्तों सामाजिक विकास आयोग के बासठवें संस्करण की अध्यक्षता हमारे भारत देश ने की है और इससे पहले 1975 में भारत ने इस आयोग की अध्यक्षता की थी और भारत की तरफ से संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी प्रतिनिधि राजदूत रुचिरा कंबोज ने सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता संभाली। इनको आप यहाँ पे देख सकते हैं, इन्होंने इस बासठवें सत्र की अध्यक्षता की है। और यदि हम रुचिरा कंबोज की बात करें तो यह उन्नीस सौ सतासी बैच की भारतीय विदेश सेवा की अधिकारी हैं, जो वर्तमान में अगस्त 2022 से संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी प्रतिनिधि के रूप में कार्यरत हैं। और इस बासठवें संस्करण का जो समापन है वह राजदूत कंबोज ने आने वाले अध्यक्ष के रूप में पोलैंड का भी स्वागत किया है, जो कि 2025 में सामाजिक विकास आयोग के तिरसठवें सत्र की अध्यक्षता करेगा। और यदि हम सामाजिक विकास आयोग की बात करें तो इसकी जो स्थापना है 16 फरवरी 1946 को हुई थी और जो इसका हेडक्वार्टर है वह न्यूयॉर्क यूएसए में है और इसके जो अभी हेड हैं वह हैं निकोलस हेनिगन, ये इसके अभी हेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेमोक्रेसी इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो दोस्तों अभी हाल ही में इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा डेमोक्रेसी इंडेक्स 2023 जारी किया गया है। इसमें जो भारत को स्थान मिला है वह है इकतालीसवां स्थान और इसमें एक सौ सड़सठ देशों का मूल्यांकन किया गया है, जिसमें भारत को इकतालीसवां स्थान मिला है। और यदि हम पहले स्थान की बात करें तो पहले स्थान पर है नॉर्वे, दूसरे स्थान पर है न्यूजीलैंड, तीसरे स्थान पर है आइसलैंड और इकतालीसवें स्थान पर पोलैंड और भारत हैं। और इनको जो 2023 में जो इनका स्कोर है वह है 7.18। तो यदि हम इनका इंडेक्स देखें तो यदि इनका स्कोर 9 से 10 के बीच में होता है तो वह एक फुल डेमोक्रेटिक देश माना जाता है और यदि 7 से 7.99 के बीच में होता है तो इसको फ्लॉड डेमोक्रेसी की कैटेगरी में रखा जाता है। तो जो हमारा भारत देश है वह फ्लॉड डेमोक्रेसी कैटेगरी में आया है। और यदि हम आखिरी प्लेस की बात करें एक सौ सड़सठवें स्थान की, तो अफगानिस्तान एक सौ सड़सठवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है 20 फरवरी को और पहली बार यह 2009 में मनाया गया था। और इस दिवस को मनाने का जो मुख्य उद्देश्य है वह है सामाजिक अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाना और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न समुदायों को एक साथ लाना है। और यदि हम 2024 के थीम की बात करें तो इसकी जो थीम है वह है अंतराल को पाटना, गठबंधन बनाना, ब्रिजिंग गैप्स बिल्डिंग अलायंसेस, यह इसकी थीम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2024 में मिजोरम ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो दोस्तों, अभी हाल ही में 20 फरवरी 2024 को मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश ने अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है, क्योंकि 1986 में भारतीय संसद ने भारतीय संविधान के तिरपनवें संशोधन को अपनाया, जिससे 20 फरवरी 1987 को भारत के 23वें राज्य के रूप में मिजोरम राज्य को अपनाया गया। और मिजोरम के साथ साथ अरुणाचल प्रदेश भी 20 फरवरी को अपना स्थापना दिवस मनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागी पक्षी महोत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों, यह महोत्सव संबंधित है बिहार राज्य से और बिहार सरकार द्वारा वन और पर्यावरण विभाग जमुई जिले के नागी पक्षी अभ्यारण्य में यह तीन दिवसीय उत्सव मनाया जाता है और इसका जो प्राथमिक उद्देश्य है वह है लोगों को प्रवासी पक्षियों और उनके आवासों के बारे में शिक्षित करना और पक्षी संरक्षण को बढ़ावा देना। इस उद्देश्य के साथ यह महोत्सव 17 से 19 फरवरी 2024 के बीच में मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोरोधारो नामक हड़प्पा युग की किलेबंद बस्ती की खोज किस राज्य में की गई है? तो दोस्तों, अभी हाल ही में गुजरात राज्य में मोरोधारो नामक स्थान पर हड़प्पा युग की किलेबंद बस्ती की खोज की गई है और जो इसका टाइम पीरियड निकाला गया है वह है 2600 से 1300 ईसा पूर्व। और इस किलेबंदी की जो माप ली गई है वह पूर्व से पश्चिम तक 102 मीटर और उत्तर से दक्षिण तक अट्ठावन मीटर है और जो दीवार की औसतन मोटाई है वह है 3.3 मीटर और इसके दक्षिण पश्चिम की ओर 10 बाय 10 मीटर का एक मंच है और उत्तर पूर्व की ओर एक कुआं है। और जो इसकी जो खोज है वह गुजरात के कच्छ जिले में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2024 के पांचवें संस्करण की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो दोस्तों, इंटरनेशनल गीता महोत्सव के पांचवें संस्करण की जो मेजबानी है वह श्रीलंका कर रहा है और यह 1 से 3 मार्च तक श्रीलंका में आयोजित किया जाएगा। और इस आयोजन का जो उद्देश्य है वह भगवत गीता के सार्वभौमिक महत्व को प्रदर्शित करते हुए दुनिया भर के भक्तों को एकजुट करना है। दोस्तों, और अभी हाल ही में दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड 2024 की घोषणा की गई है, तो इनको भी हम यहाँ पे देख लेते हैं कि किस किस को क्या अवार्ड मिला है। तो दोस्तों, बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है जवान मूवी को और बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है शाहरुख खान को जवान मूवी के लिए और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है रानी मुखर्जी को Mrs Chatterjee versus Norway movie के लिए और बेस्ट निर्देशक का जो अवार्ड मिला है वह मिला है संदीप रेड्डी वंगा को एनिमल मूवी के लिए, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्रिटिक बेस्ट फिल्म यह अवार्ड मिला है ट्वेल्थ फेल को और क्रिटिक बेस्ट एक्टर यह मिला है विक्की कौशल को सैम बहादुर मूवी के लिए। और क्रिटिक बेस्ट एक्ट्रेस यह मिला है करीना कपूर खान को जाने जां मूवी के लिए। और क्रिटिक बेस्ट डायरेक्टर यह अवार्ड मिला है एटली कुमार को जवान मूवी के लिए, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म यह अवार्ड मिला है ओपेनहाइमर मूवी को। और बेस्ट संगीत निर्देशक का अवार्ड मिला है अनिरुद्ध रविचंद्र को, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यह अवार्ड इनको जवान मूवी के लिए दिया गया है। और फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट योगदान के लिए अवार्ड दिया गया है मौसमी चटर्जी को, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और संगीत उद्योग में उत्कृष्ट योगदान के लिए अवार्ड मिला है के जे येसुदास को, जिनको कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यदि हम दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड की बात करें तो यह अवार्ड भारतीय सिनेमा की नींव रखने वाले धुंडीराज गोविंद फाल्के उर्फ दादा साहब फाल्के की लीगेसी को सेलिब्रेट करने के लिए हर साल इस अवार्ड शो का आयोजन किया जाता है। और जो इसकी फाउंडेशन रखी गई थी वह 2012 में रखी गई थी और 2016 में इस अवार्ड की ऑफिशियल घोषणा की गई थी। तो दादा साहब फाल्के जी को आप यहाँ पर देख सकते हैं बैकग्राउंड में। और इसके अलावा सिनेमा में योगदान के लिए एक पुरस्कार भारत सरकार द्वारा भी दिया जाता है, जिसका नाम दादा साहब फाल्के अवार्ड है। और इसका जो आयोजन है डायरेक्टर ऑफ फिल्म फेस्टिवल्स विभाग द्वारा किया जाता है। और ये जो दोनों अवार्ड हैं, ये दोनों ही अवार्ड्स अलग-अलग हैं, तो इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। तो दोस्तों, ये थी 19 फरवरी 2024 से लेके 25 फरवरी 2024 के बीच की कुछ महत्वपूर्ण इवेंट और खबरें। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नीचे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। Thank you friends.